आज बात करेंगे भारत के राज्य महाराष्ट्र की। महाराष्ट्र जो है यह मराठा साम्राज्य के नाम से प्राचीन काल में जाना जाता था। यह छत्रपति शिवाजी की भूमि है। मराठा साम्राज्य एक बहुत ही विशाल साम्राज्य हुआ करता था जो है आज से तीन चार सौ वर्ष पहले। महाराष्ट्र की राजधानी है मुंबई। मुंबई जो है महाराष्ट्र की राजधानी है। मुंबई बहुत ही फेमस सिटी है भारत का और सिने जगत के लिए बहुत ही प्रसिद्ध है। तो महाराष्ट्र की सीमाएँ कई राज्यों को लगती हैं और महाराष्ट्र एक बहुत बड़ी सीमा जो है तटवर्ती समुद्र के पास सीमावर्ती क्षेत्र भी है महाराष्ट्र का। ये रीजन जो है ये अरब सागर को टच करता है। ये अरब सागर है और ये जो है समुद्र तट है महाराष्ट्र का। इतना सा क्षेत्र जो है गुजरात की सीमा को टच करता है। ये ये इतना क्षेत्र जो है गुजरात की सीमा को टच करता है। बाकी यहाँ से यहाँ तक जो है महाराष्ट्र की सीमा मध्य प्रदेश राज्य को टच करती है। फिर इतनी सीमा जो है छत्तीसगढ़ राज्य को टच करती है और इतनी सीमा जो है तेलंगाना राज्य को टच करती है और ये इतनी सीमा जो है कर्नाटक राज्य को टच करती है और यहाँ पर थोड़ी सी सीमा जो है गोवा को भी टच करती है। तो महाराष्ट्र के बारे में कुछ फैक्ट बेस्ड बातें जानेंगे। महाराष्ट्र की राजधानी है मुंबई। महाराष्ट्र की महत्वपूर्ण नदियां हैं गोदावरी, ताप्ती, भीमा, कृष्णा और वेणुगंगा। महाराष्ट्र की प्रसिद्ध एक झील है लोनार झील। महाराष्ट्र की राजकीय भाषा है मराठी। महाराष्ट्र में लोकसभा सीटों की संख्या है अड़तालीस और राज्यसभा की है उन्नीस सीटें। तो लोकसभा की हैं अड़तालीस और राज्यसभा की हैं उन्नीस सीटें। महाराष्ट्र की विधानसभा में जो है कुल दो सौ अट्ठासी सीटें हैं और महाराष्ट्र एक ऐसा राज्य है जहाँ पर विधान परिषद भी है और इसकी विधान परिषद में कुल अठहत्तर सीटें हैं, सेवेंटी एट। महाराष्ट्र की कला एवं संस्कृति, संपूर्ण राज्य में थिएटरों का उच्च विकास है। यहाँ पर जो सिनेमा जगत है यानी सिनेमा घरों का बहुत ही अच्छी तरीके से विकसित है और लोक नाट्य की प्रमुख प्रस्तुतियाँ यहाँ पर जो हैं उनका नाम है तमाशा तथा लावनी। तमाशा और लावनी यहाँ का जो है लोक नृत्य है।
बम्बई जो है देश की चित्रपट की राजधानी है। बम्बई को देश की चित्रपट की राजधानी कहा जाता है। मुंबई जो है वह कई नामों से जाना जाता है। इसे भारत का हॉलीवुड भी कहते हैं, गेटवे ऑफ इंडिया भी कहते हैं, भारत का प्रवेश द्वार भी कहा जाता है और मुंबई जो है सूती कपड़ों की राजधानी के नाम से भी जानी जाती है। मुंबई के बारे में कुछ ऐतिहासिक बातों पर चर्चा करेंगे। लोनार झील का निर्माण जो है ज्वालामुखी के द्वारा हुआ था और यह एक ज्वालामुखी निर्मित झील है। भाभा परमाणु अनुसंधान बी ए आर सी जो है यह मुंबई महाराष्ट्र में स्थित है। गणेश उत्सव तथा शिवाजी उत्सव जो है इसका प्रारंभ बाल गंगाधर तिलक ने किया था और गणेश उत्सव और शिवाजी उत्सव ये महाराष्ट्र के प्रमुख उत्सव हैं। भारत का पहला माँ का दूध बैंक जो है मुंबई में है तथा अस्पताल का नाम जो है लोकमान्य तिलक अस्पताल है। तारापुर एटॉमिक पावर प्लांट जो है यह मुंबई में स्थित है। महाराष्ट्र के प्रथम मुख्यमंत्री why we Chauhan थे तथा प्रथम राज्यपाल श्री प्रकाश जी थे। बम्बई का नाम बदलकर मुंबई कर दिया गया था सन 1975 ईस्वी में। 1975 में जो है बम्बई का नाम बदलकर मुंबई कर दिया गया था। न्हावा शेवा बंदरगाह जो है ये मुंबई में स्थित है। एक मई सन 1960 ईस्वी को महाराष्ट्र और गुजरात जो है दो अलग-अलग राज्य बना दिए गए थे। एक मई 1960 ईस्वी को इनको विभाजित करके जो है महाराष्ट्र और गुजरात दो अलग-अलग राज्य बना दिए गए थे। तो आज के वीडियो सेशन में हमने महाराष्ट्र के बारे में डिटेल से चर्चा की। अगले वीडियो सेशन में हम भारत के अन्य राज्यों के बारे में भी डिटेल से चर्चा करेंगे। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो सेशन में। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम।